नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे गार्डनिंग चैनल पर। आज हम नींबू के पुराने पौधे से नए पौधे कैसे तैयार करें, वो भी एयरलैयरिंग के द्वारा। आज इससे हम नए पौधे तैयार करेंगे इसी पौधे में एयरलैयरिंग के द्वारा। यहाँ पर मैंने एक टहनी ले ली है जिसकी मेरे को एयरलैयरिंग करनी है। कम से कम टहनी इतनी मोटी होनी चाहिए जैसे एक पेंसिल मोटी होती है। इसी पर हम दोनों साइड से दो इंच की गैप में इसमें गोल गुलाई में कट लगा लेंगे। इसकी फालतू की पत्तों को, टहनियों को काट दें, इसको साफ़ कर दें टहनियों को, क्योंकि इसमें कांटे होते हैं तो मुश्किल होता है एयरलैयरिंग करते हुए, ये कांटे चुभते हैं। यहाँ मैंने टहनी को साफ़ कर लिया है, इसकी फालतू छोटी छोटी टहनियों को काट दिया है। अब इस पे से हम इसको आराम से कट लगा लेंगे, ऊपर ऊपर से बस छाल को उतारना है हमें। अब इसे आराम से छाल को निकाल लेंगे कटर के हिसाब से, कटर से काट दें। हमें सिर्फ इसकी छाल उतारनी है, आगे पीछे से हम इसकी सारी छाल को उतार देंगे। इस पर थोड़ा सा भी कोई छाल का पार्ट नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल ये सफ़ेद निकल जानी चाहिए। इसको चाकू की मदद से अच्छी तरह साफ़ कर दें। पीछे से भी इसको अच्छे से साफ़ कर देंगे हम। इस तरीके से आप किसी भी पौधे से नए पौधे तैयार कर सकते हैं एयरलैयरिंग के द्वारा। बहुत आसानी से नए पौधे तैयार हो जाते हैं। जब कट लगाओ तो चाकू को अच्छे से साफ़ कर ले किसी डिटॉल या किसी सैनिटाइजर से। यहाँ मैंने अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने मिट्टी ले ली है, ये चिकनी मिट्टी है, ये गीली है। अब इस मिट्टी को हम इस कट काटे हुए हिस्से पर लगा देंगे। इसको फैला लें मिट्टी को, फिर उसके बाद इस कटे हुए हिस्से को अच्छे से मिट्टी से ढक देंगे। अच्छी तरह सारे हिस्से को अच्छे से ढक दें, कहीं से कोई हिस्सा दिखना नहीं चाहिए। पूरा अच्छी तरह से ढक देंगे और अच्छी तरह दबा देंगे मिट्टी को। चिकनी मिट्टी इसलिए लेते हैं, एक तो ये अच्छे से चिपक जाती है और इसमें मॉइस्चर बहुत दिन तक बना रहता है। अब यहाँ पे मैंने थैलियों की पॉलीथीन की पतली पतली पट्टियाँ सी काट ली हैं। अब इसको अच्छे से चारों तरफ से इसको ढक देंगे, लपेट दें इसको, मिट्टी को ढक देंगे।
अच्छे से टाइट कर लें और अच्छे से दबा दें इसको। अब इसको किसी धागे या किसी डोरी वोरी से किसी से अच्छे से बाँध देंगे टाइट। पहले नीचे की साइड से अच्छे से टाइट करके बाँध दें, टाइट करके बाँध दें। उसके बाद ऊपर की साइड से भी बाँध देंगे हम। अच्छे तरह दबा लें, अच्छे से टाइट करके बाँध दें। इसको हमें अच्छे से टाइट करके बांधना है दोनों साइड से, जिससे कि इस मिट्टी का मॉइस्चर ख़त्म ना हो। अब इसको ऐसे ही छोड़ देंगे हम जब तक इसमें जड़ें ना निकलें। जब जड़ें निकलेंगी तो इस पॉलीथीन से हमें बाहर दिख जाएंगी वाइट वाइट की। अब इसको ऐसे ही छोड़ दें। यहाँ मैं कुछ दिनों के बाद, महीनों महीने हो गए शायद, उसके बाद देखो इस मैं हटा के देख रही हूँ, इसमें जड़ें निकल आई हैं। ये देखो सफ़ेद सफ़ेद जड़ें निकल आई हैं। इसका मतलब हमारा पौधे की जड़ें निकल चुकी हैं और हमारा ये पौधा लगाने के लिए तैयार है। अब इसको हम इसको नीचे से एक इंच नीचे से काट लेंगे टहनी को, या एक इंच नीचे से काट लें, इसको अलग कर लें। अब इसे बिल्कुल आराम से रख लें अभी। उसके बाद गमले में मिट्टी भर लेंगे, आधा गमला भर लें मिट्टी से। उसके बाद इस पौधे को रख दें और उसके बाद इसको मिट्टी से अच्छे तरह भर दें। जो इसकी जड़ वाला हिस्सा है उसको नीचे मिट्टी में दबा दें और अच्छे तरह मिट्टी से ढक दें इसको। थोड़ा सा ठोक लें, इससे मिट्टी अच्छे से सेट हो जाता है हमारा पौधा। अच्छे से मिट्टी भर देंगे हम और ऊपर से एक इंच खाली छोड़ेंगे पानी डालने के लिए। हमने पौधा अच्छे से लगा दिया है। अब इसमें पानी डाल देंगे और कुछ दिनों के बाद इसमें भी ग्रोथ शुरू हो जाएगी और नए नए पत्ते आने शुरू हो जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाएं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें।